सो हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने YouTube वीडियो में end screen kaise lagaye सकते हैं। जी हाँ मेरे दोस्तों, यानी कि अगर आपके भी YouTube वीडियो पे व्यू नहीं आ रहा है तो आप अपने YouTube वीडियो पे end screen लगा के बहुत ही अच्छा खासा व्यू ला सकते हैं। देखिए, अगर आपके YouTube वीडियो पे व्यू नहीं आ रहा है ना, तो YouTube आपको एक रास्ता दिया है, end screen का रास्ता। यानी कि अगर आप अपने हर एक वीडियो में end screen लगाना चालू करेंगे तो उससे क्या होगा, जैसे ही आपका वीडियो ख़त्म होगा तो ख़त्म होते ही आपके जो वीडियो रहेगा उससे रिलेटेड जितने सारे वीडियो रहेगा ना, वो स्क्रीन पे लास्ट में आ जाएगा। तो जो लोग होगा, जो व्यूअर होगा, वो हमारे उन वीडियो को भी देख सकता है। तो इससे हमारे यूट्यूब चैनल पे व्यू बढ़ेगा और हमारे यूट्यूब चैनल को ग्रो होने का चांस जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। देखिए, अगर हम अपने यूट्यूब वीडियो में end screen लगाते हैं तो उसमें ढेर सारा ऑप्शन रहता है। जैसे कि आप अपने वीडियो के end screen में किसी दूसरे चैनल को भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपके Instagram पे कोई आईडी है या फिर कोई सा भी लिंक अगर आप डालना चाहते हैं तो भी आप अपने end screen में डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप किसी दूसरे चैनल का भी वीडियो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक एक चीज़ बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा, बहुत ही अच्छे से दिखाऊंगा कि आपको कौन सी चीज़ कैसे लगाना है, end screen का जो टाइम होता है वो कितने सेकंड का होता है, वो सारा जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो बने रहेगा वीडियो में शुरू से एंड तक, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह का यूट्यूब रिलेटेड वीडियो आपको आगे इस चैनल पे देखने को मिलेगा। तो गाइस चलिए हम मोबाइल की स्क्रीन पे लेकर चलते हैं और आपको बहुत ही अच्छी तरीके से बता देते हैं कि आप भी अपने YouTube वीडियो में end screen kaise lagaye पाएंगे। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है अपने फ़ोन में। तो ये क्रोम ब्राउज़र हम अपने फ़ोन में ओपन कर लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले कोने में थ्री डॉट ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको नीचे डेस्कटॉप मोड इनेबल कर लेना है। ये डेस्कटॉप साइड है, इसके आगे एक बॉक्स है, इसके ऊपर आपको बॉक्स के ऊपर टिक कर देना है। तो ये डेस्कटॉप मोड में हमारा फ़ोन इनेबल हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे एक सर्च बार दिखाई देगा, आपको इस सर्च बार में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिख देना है youtube.com। तो जैसे कि हम youtube.com लिख के सर्च कर लेते हैं, तो आपको भी youtube.com लिख के सर्च कर लेना है। और जैसे आप youtube.com लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आपके चैनल का प्रोफाइल दिख जाएगा। आपके चैनल के प्रोफाइल के ऊपर सिंपली यहाँ पे लोगो के ऊपर क्लिक कर देना है और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा व्यू योर चैनल। तो व्यू योर चैनल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और जैसे आप व्यू योर चैनल का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका चैनल कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कस्टमाइज चैनल। यहाँ पे कस्टमाइज चैनल है ना, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आप कस्टमाइज चैनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा और थोड़ा सा लोडिंग लेने के बाद ये ऑटोमेटिक आपको रीडायरेक्ट कर देगा you studio YouTube dot com पे, यानी कि जो यूट्यूब का स्टूडियो होता है ना क्रोम ब्राउज़र में, वहाँ पे आपको ये रीडायरेक्ट कर देगा, यानी कि भेज देगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक वीडियो वाला सेक्शन दिखाई देगा। ये वीडियो वाला सेक्शन है ना, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये वीडियो वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके YouTube चैनल का जितने सारे वीडियो रहेगा ना, आपके चैनल पे जितने सारे वीडियो अपलोड रहेगा ना, सारा का सारा वीडियो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो आपको जो भी वीडियो में अपना end screen लगाना है उस वीडियो को आप सेलेक्ट कर लीजिए। हालांकि अगर आप क्रोम ब्राउज़र से अपना वीडियो अपलोड करते हैं तो जब वीडियो अपलोड करेंगे उसी समय आपको end screen लगाने का ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन अगर आप अपने YouTube चैनल पे अपने यूट्यूब के ऐप से वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको end screen लगाने का ऑप्शन नहीं आता है। तो अगर आप यूट्यूब के ऐप से अपना वीडियो अपलोड करते हैं तो आप इस प्रकार से यहाँ तक पहुँच सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको रास्ता बताया हूँ। अगर आप क्रोम ब्राउज़र से अपलोड करते हैं तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे मिल जाता है। तो यूट्यूब का एप्लीकेशन से आपको अपलोड कर लेना है, उसके बाद यहाँ पे आपका वीडियो आ जाएगा। जिस भी वीडियो को आप end screen लगाना चाहते हैं उस वीडियो को आप क्लिक कर दीजिए। तो इस वीडियो में हम end screen लगाना चाहते हैं तो इसकी वीडियो के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। और जैसे आप वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। उसके बाद इसको हम ऊपर घसकाते हैं, ऊपर घसकाते हैं और यहाँ पे यहाँ पे हमको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है end screen का ऑप्शन। यहाँ पे end screen है ना, इसी के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आप end screen का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके वीडियो में end screen लगाने का ऑप्शन यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं, सबसे पहले जो यहाँ पे ऑप्शन है ये चार वीडियो लगाने का ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन है कि एक वीडियो और एक लोगो आप लगा सकते हैं अपने चैनल का सब्सक्राइब के लिए। उसके बाद नीचे ऑप्शन है, ये वाला जो ऑप्शन है ना, एक वीडियो रहेगा और एक ये कोई भी लिंक आप डाल सकते हैं, जैसे कि Instagram आईडी आपका हो गया, Twitter आईडी हो गया, कोई सा भी आईडी, मतलब कोई सा वेबसाइट, कोई सा ऐप का लिंक आप डाल सकते हैं। और एक ये वाला ऑप्शन जो है इसमें आप अपने चैनल का सब्सक्राइब लगा सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक सब्सक्राइब लगा सकते हैं, एक वीडियो लगा सकते हैं। अगर आप इस प्रकार से लगाएंगे तो, तो हम आपको सबसे पहले बता देते हैं, यहाँ पे अगर चार ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करेंगे ना, चार पे क्लिक करेंगे तो आपके पिछले वीडियो में जो आपने चार वीडियो लगाए थे एक साइड एक साथ जो लगाए थे ना, वो वो वीडियो आपको यहाँ पे लग जाएगा जैसे आप उस पर क्लिक कर देंगे तो। तो लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आप ऐसा भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी, लेकिन आपको हम बता रहे हैं कि ये भी एक तरीका होता है लगाने का। तो हम इसको हम डिलीट वाले बटन पे हम डिलीट करके इसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। और आपको हम एक एक चीज़ अच्छे से बारीकी से समझाते हैं, आपको एकदम ध्यान से देखना है, यहीं पे आपको सब कुछ समझना होगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको प्लस वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, प्लस वाला एलिमेंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर जो है वीडियो का ऑप्शन है, वीडियो वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये इसको घसका देना है, इधर चाहे उधर, यहाँ पे रख दीजिए। उसके बाद आप यहाँ से इसको ऊपर की तरफ घसका सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता ही देते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। सबसे पहला जो है मोस्ट रिसेंट अपलोड। अगर आप वीडियो वाले पे क्लिक करके और डायरेक्ट यहाँ पे सेव कर देते हैं तो ये मोस्ट रिसेंट अपलोड पे सेलेक्ट है ना, तो इससे क्या होगा कि आपने जो हाल फिलहाल में वीडियो अपलोड किए रहेंगे ना, वो वीडियो इस वीडियो के इसमें end screen में आ जाएगा। लेकिन अगर आपको चेंजेस करना है तो इसके लिए आपको इसको ऊपर घसकाना है, ऊपर घसकाना है और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है बेस्ट फॉर व्यूअर, यानी कि अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं बेस्ट फॉर व्यूअर पे, तो यहाँ पे क्या होगा, इसको हम नीचे करके बताते हैं। बेस्ट फॉर व्यूअर यहाँ पे लिखा हुआ आ गया, मतलब जो आपके चैनल पे जो ऑडियंस आपका वीडियो देख रहा है ना, उसको जिस चीज़ में इंटरेस्ट है, अगर वैसा वीडियो आपके चैनल पे अपलोड रहेगा ना, तो उसके सामने वैसा ही वीडियो आपके चैनल का रिकमेंड करेगा यूट्यूब। मतलब आपके यूट्यूब चैनल पे जो वीडियो अपलोड रहेगा, अगर वैसा वीडियो वो व्यूअर देखता है, उसको वैसा ही वीडियो में इंटरेस्ट है, तो वही वीडियो वो व्यूअर के सामने वो दिखाया जाएगा end screen में। वीडियो बेस्ट फॉर व्यूअर क्या मतलब यही होता है। उसके बाद सबसे नीचे जो है ऑप्शन, सबसे नीचे जो ऑप्शन है ना, चॉइस स्पेसिफिक वीडियो, यानी कि ये चॉइस स्पेसिफिक वीडियो पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे क्या होगा, हमको अपना वीडियो सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यानी कि आपके चैनल पे जितने सारे वीडियो अपलोड रहेगा ना, सारा का सारा वीडियो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अगर आपको नहीं दिख रहा है, अगर आपको सर्च करके देखना है तो भी यहाँ पे एक सर्च कर सकते हैं। सर्च your video का ऑप्शन है ना, इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं अपना वीडियो। जैसे कि हम लिखते हैं mic, M I C mic. जैसे हम माइक लिखे, यहाँ पे हम बैक करते हैं। देखिए माइक से रिलेटेड हमने जितने सारे वीडियो बनाए थे ना, सारा का सारा वीडियो हमारा यहाँ पे आ चुका है। तो हम एक वीडियो के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं और एक वीडियो के ऊपर हमने क्लिक कर दिया तो यहाँ पे देख लीजिए ये माइक वाला वीडियो जो है हमारा यहाँ पे लग चुका है। तो फिर से हम यहाँ पे प्लस वाले पे क्लिक करेंगे, वीडियो वाले पे जाएंगे और यहाँ पे एक वीडियो हम और सेलेक्ट कर लेंगे। इसको हम ऊपर की तरफ घसकाएंगे, ऊपर की तरफ घसकाएंगे और यहाँ पे चॉइस स्पेसिफिक वीडियो है ना, इस पर हम क्लिक करेंगे। और जैसे हमने उसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे देख लीजिए हमारा सारा का सारा वीडियो यहाँ पे आ चुका है। आपको इसमें से जो भी वीडियो लगाना है ना, वो आप वीडियो आप यहाँ से लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप दूसरे YouTube चैनल का भी वीडियो अपने end screen में लगाना चाहते हैं तो भी आप लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है search videos from other channel, जैसे कि हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम लिख देते हैं Manoj De, M A N O J, Manoj De. Manoj De का चैनल हमने सर्च कर लिया वीडियो। अब यहाँ पे हम बैक करते हैं। अब देख लीजिए मनोज दे के यूट्यूब चैनल पे जितने सारे वीडियो है ना मनोज दे से रिलेटेड, यहाँ पे सारा का सारा वीडियो यहाँ पे आ चुका है। जैसे हम एक वीडियो के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये मनोज दे का वीडियो यहाँ पे हमारे end screen में लग जाएगा। यानी कि कोई भी अगर वीडियो देखते देखते खत्म होते होते आ जाएगा हमारे वीडियो में, तो मनोज दे का वीडियो उसके सामने यहाँ पे आ जाएगा, तो वो मनोज दे का भी वीडियो यहाँ से देख सकता है। तो भी आप अपने YouTube चैनल के end screen में, अपने YouTube video के end screen में आप दूसरे चैनल का भी वीडियो आप यहाँ से लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से आप चार वीडियो लगा सकते हैं, एक नीचे रहेगा, एक ऊपर रहेगा, फिर यहाँ पे भी एक नीचे रहेगा, एक ऊपर रहेगा। इसी तरीके से आप चार वीडियो अपनी चॉइस से लगा सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे सेव वाला ऑप्शन है तो यहाँ पे सेव हो जाएगा। लेकिन आपको अभी हम सेव करके नहीं दिखाते हैं, अभी हम आपको और भी कुछ दिखाते हैं, फिर बाद में हम सेव करेंगे। यहाँ पे ये तो हो गया। उसके बाद यहाँ पे हम एलिमेंट वाले पे क्लिक करेंगे, उसके बाद प्लेलिस्ट के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे जैसे आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके YouTube चैनल में जितने सारे प्लेलिस्ट रहेगा ना, सारा का सारा प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। आपके YouTube चैनल में जितने सारे प्लेलिस्ट बना रहेगा सारा का सारा प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो आपको इसमें से जो भी प्लेलिस्ट लगाना है अपने वीडियो के end screen में, वो प्लेलिस्ट के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। तो हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं तो ये एक प्लेलिस्ट हमारा यहाँ पे लग चुका है। आप प्लेलिस्ट भी अपने end screen में इसी प्रकार से आप लगा सकते हैं। उसके बाद हम फिर से डिलीट वाले पे क्लिक करके इसको हम डिलीट कर देते हैं। फिर से हम आगे बढ़ते हैं, प्लस वाला एलिमेंट वाले पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे नीचे सब्सक्राइब वाला एक ऑप्शन दिख रहा है, इस सब्सक्राइब वाले ऑप्शन पे हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। और जैसे आप सब्सक्राइब वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके जो सब्सक्राइब वाला बटन है यहाँ पे लग जाएगा, यानी कि end screen में कोई भी आएगा और इस पर सब्सक्राइब वाले पे क्लिक करेगा ना तो वो आपके चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। तो यहाँ पे ये जो लंबा सा बॉर्डर है इसको अगर आपको ख़त्म करना है तो यहाँ पे जो ये बॉक्स है इसको आपको अनटिक कर देना है। यहाँ पे जैसे कि इसको हम अनटिक कर देते हैं ना तो ये लाइन ख़त्म हो गया। आप इसको जहाँ चाहे वहाँ पे आप इसको रख सकते हैं। और इसके साथ आपको एक वीडियो भी लगाना होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, इसको नीचे करते हैं और यहाँ पे फिर से एलिमेंट वाले ऑप्शन पे जाते हैं, वीडियो वाले ऑप्शन पे जाते हैं और यहाँ पे जो भी वीडियो आपको लगाना है चॉइस करके लगाइए, या फिर जो भी वीडियो आप लगाइए यहाँ पे हम चॉइस करके हम एक वीडियो यहाँ से हम लगा देते हैं। तो एक वीडियो हमारा ये लग गया। उसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दीजिए, आपका ये सेव हो जाएगा। एक सब्सक्राइब वाला हो जाएगा और एक आपका वीडियो हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे डिलीट कर देते हैं, फिर से डिलीट कर देते हैं और आपको दिखा रहे हैं, आपको डिलीट नहीं करना है, आपको जो भी लगाना है लगा लीजिए और सेव वाले पे क्लिक कर दीजिए तो आपका सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हम एलिमेंट वाले प्लस वाले पे फिर से क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे चैनल वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे कि चैनल वाला ऑप्शन है ना, इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। चैनल के ऑप्शन के बारे में हम आपको बता देते हैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अन्य चैनल ऑन यूट्यूब। दूसरे चैनल को भी आप अपने वीडियो का end screen में लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे कि हम लिख देते हैं, जैसे कि मेरा एक ब्लॉग वाला चैनल है तो यहाँ पे हम अपना चैनल सर्च कर लेते हैं। तो हमने अपना चैनल यहाँ पे सर्च कर लिया। उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं। देख लीजिए मिस्टर राम प्रवेश ब्लॉग है, ये मेरा ब्लॉग वाला चैनल है। जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये हमारा ब्लॉग चैनल यहाँ पे आ गया। अभी यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इसको हम ऊपर की तरफ घसकाते हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है कस्टम मैसेज। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं माय ब्लॉग चैनल। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे बैक आ जाते हैं और यहाँ पे ये जो लंबा सा लाइन है ना, इसको आपको हटाना है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे इसको ऊपर घसकाना है, ऊपर की तरफ घसकाना है और यहाँ पे एक टिक लगा हुआ है, इसको आपको अनटिक कर देना है। शो लिखा हुआ है ना, इसको आपको आउटलाइन जो शो है इसको आपको अनटिक कर देना है।
जैसे आप उसको अनटिक कर देंगे ना तो यहाँ पर ये इसका लंबा जो लाइन था ये यहाँ से हट जाएगा। अब इसके साथ में आपको एक वीडियो भी लगाना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, फिर से एलिमेंट वाले पे जाना है और वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ये यहाँ पे वीडियो ऑटोमेटिक लग गया। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे आप सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे दूसरा चैनल और आपका ऐप का एक वीडियो लग जाएगा और यहाँ पे जैसे सेव करेंगे तो ये सेव हो जाएगा। तो इसको हम सेव नहीं करते हैं, डिलीट कर देते हैं। आपको और भी कुछ बता देते हैं, पहले हम आपको सब कुछ अच्छे से बता देते हैं, फिर आपको जैसा लगाना है वैसा लगा के आप यहाँ से सेव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फिर से हम एलिमेंट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबसे नीचे जो लिंक लिखा हुआ है इस लिंक वाले ऑप्शन पे हम सिंपली क्लिक करेंगे। ये जो लिंक वाला ऑप्शन है ना, इस लिंक वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पेस्ट और टाइप ए लिंक, यानी कि कोई भी चीज़ का लिंक कॉपी करके आप यहाँ पे लगा सकते हैं, यानी कि आप कोई भी चीज़ का लिंक यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपका कोई इंस्टाग्राम आईडी है तो उसका लिंक आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे ना, तो आपका वीडियो जब ख़त्म होगा तो आप अपने वीडियो का end screen में बोलेंगे लास्ट में कि आपको यहाँ पे end screen में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिलेगा, आप यहाँ पे क्लिक करके आप मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर लीजिए। या फिर आप कोई भी चीज़ का प्रमोशन करते हैं, जैसे कि आप कोई भी ऐप का प्रमोशन करते हैं तो उसका लिंक आप देना चाहते हैं, या फिर आप कोई भी वेबसाइट का लिंक देना चाहते हैं, मतलब ऐसा लिंक आप दीजिए जो कि जेन्युइन हो, यानी कि कोई भी ऐसा लिंक आप ना डाल दें जो किसी व्यूअर के लिए नुकसानदायक हो, या, या फिर किसी का फ़ोन हैक हो सकता है, या फिर कोई गलत वेबसाइट पर जा सकता है, या फिर कोई फ्रॉड वाला लिंक हो, ऐसा लिंक आपको यहाँ पे नहीं डालना है, नहीं तो आपका चैनल भी यूट्यूब डिलीट कर देगा। तो ये लिंक वगैरह आप यहाँ से पेस्ट कर देंगे ना तो आपके वीडियो के end screen में वो लग जाएगा, मतलब वो लिंक लग जाएगा और वहाँ से कोई भी व्यूअर आपके इस पर पहुँच जाएगा। तो हम एक end screen आपको लगा के दिखा देते हैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक वीडियो एक सब्सक्राइब, तो इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक हमारा सब्सक्राइब वाला लग गया और एक ये वीडियो बेस्ट फॉर व्यूअर, ये हमारा एक वीडियो लग गया। और यहाँ पे हम चॉइस पे क्लिक करके हम दूसरा वीडियो हम लगा लेते हैं। यहाँ पे हम इसको नीचे करते हैं और यहाँ से हम सर्च कर लेते हैं अपना एक वीडियो। चॉइस स्पेसिफिक पे हमने क्लिक किया और यहाँ से हम एक वीडियो यहाँ से हम लगा लेते हैं। उसके बाद हम इसको नीचे करते हैं और यहाँ पे जो सेव वाला ऑप्शन है, इस सेव वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिए और आपके YouTube चैनल में जो है end screen इसी तरीके से लग जाएगा। सो आई होप कि यह वीडियो आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और यहाँ से आपका end screen लग गया और इसको हम बैक कर देंगे। आप भी इस प्रकार से बैक करके इसको कट कर सकते हैं। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपको आगे इस चैनल पर देखने को मिलेगा। तो गाइस बस मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।